नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। अभी कुछ ही दिनों में हम लोग हिंदुस्तान की आज़ादी की पिचहत्तरवीं सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी काफ़ी धूमधाम से मनाएँगे। कुछ कुछ ऑलरेडी डिस्कोर्स चल रहा है, तो इसको मार्क करने के लिए हम हमारे कार्यक्रम में एक स्पेशल एक श्रृंखला कुछ एपिसोड्स का इस पे अलग-अलग विषयों पर चर्चा और बातचीत करेंगे। तो आज के विषय में हम बातचीत करेंगे कि हिंदुस्तान आज़ाद हुई, हिंदुस्तान आज़ादी के साथ-साथ उसका विभाजन भी हुआ। तो क्या विभाजन टल सकता था? क्या ऐसी स्थिति हो सकती थी कि विभाजन ना हुए बगैर हिंदुस्तान आज़ाद हो जाती? तो इसके बारे में हमारे साथ बात करेंगे डॉक्टर सलिल मिश्रा, जो बहुत ही सीनियर इतिहासकार हैं, हमारे साथ के समय से इतिहास पढ़ते आ रहे हैं। तो सलिल भाई, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बात शुरू करेंगे बिल्कुल सिंपल, जो प्रोपेगेंडा पिछले 40 साल से कम से कम सुनते आ रहे हैं, सब हिंदुस्तान का तो बंटवारा नहीं होना था, नेहरू को प्रधानमंत्री बनने की बहुत जल्दी थी। ये 40 साल से पहले फ्रिंजेस में से सुनने को आता था और पिछले 8 साल से तो हम लोग मतलब सेंट्रल ऑफिशियल डिस्कोर्स में से सुनते हुए आ रहे हैं। तो इसके बारे में जरा आपके मतलब क्या राय है इसके बारे में, और क्या वाकई विभाजन, हमारा बंटवारा रोका जा सकता था?
बहुत बहुत शुक्रिया नीलांजन। <clears throat> इस सवाल को लेने से पहले एक बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि अक्सर विभाजन को समझने के लिए जो एक्सट्रीम पे दो पोजीशंस हैं, बहुत ही अतिवादी पोजीशंस हैं, जिनको कि हमें खारिज कर देना बहुत ज़रूरी है।
जी।
पहली समझ तो ये है जो कि काफ़ी समय से चल रही है कि विभाजन एक तरह से नेचुरल था, इसलिए कि 800 साल से हिंदू और मुसलमानों के बीच में सांस्कृतिक, राजनीतिक हर तरह के फ़र्क इतने थे कि वो साथ साथ रहना उनके लिए मुश्किल था, इसलिए विभाजन होना ही था।
हम्म।
इसको कहते हैं kind of natural theory of the partition, जिसे हमें खारिज करना होगा, जिसमें कि बिल्कुल भी सच नहीं है। लेकिन दूसरा एक ये भी है कि बस यूँ ही वो एक कंटिजेंसी थी, यूँ ही अकस्मात हो गया कुछ गलत फहमी की वजह से, मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, वो भी गलत है। एक ऐतिहासिक लंबी प्रक्रिया थी जिसमें कि हमें पार्टीशन को समझना होगा और क्या-क्या वजह थे, क्या-क्या कारण थे जो उसके लिए उत्तरदायी थे। अब आपके ये नेहरू वाले सवाल पे आते हुए मेरी अपनी समझ ये है कि 1946 में जब बहुत बड़े जनरल चुनाव हुए सेपरेट इलेक्टोरेट्स के आधार पे, और जिसमें मुस्लिम लीग को बहुत बड़ा मैंडेट मिला, उन्होंने पाकिस्तान के आधार पर ही पाकिस्तान को एक नारा बना के चुनाव लड़ा।
जी। अपने मुसलमान कॉन्स्टिट्यूएंसी, मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी, सेपरेट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी थी।
अब सेपरेट से मतलब यह है कि अलग मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी, अलग मुस्लिम वोटर्स, तो मुस्लिम वोटर्स अलग हैं, हिंदू वोटर्स अलग हैं, मुस्लिम सीट्स, मुस्लिम कैंडिडेट, सभी कुछ पूरी पूरा।
तो इसके बारे में जो चीज़, जो प्रथा 1909 से अंग्रेज़ों ने इंट्रोड्यूस किया था हिंदुस्तान में कि मुसलमान ही मुसलमान को वोट देंगे और बाकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में हिंदू ही हिंदू को वोट देंगे।
जी जी। जी तो ये अपने आप में इस चीज़ ने भी बहुत ज़्यादा हिंदू और मुसलमानों को राजनीतिक रूप से एक दूसरे से दूर किया और अलग किया।
जी।
पूरा का पूरा हमारा जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस था वही धर्म के आधार पे बट गया। तो उस चुनाव में जो 1946 में हुए थे उसमें मुस्लिम लीग को बहुत बड़ी जीत मिली और ये लगा कि एक तरह से एक मैंडेट जो है मुस्लिम वोटर्स का वोटर्स का वो मुस्लिम लीग के साथ में है।
हम्म। हम्म। मेरे ख्याल से एक चीज़ कहना बहुत ज़रूरी है कि उस समय जो वोटर थे तब तो यूनिवर्सल फ्रेंचाइज आई नहीं थी।
जहाँ इसीलिए मैं कह रहा हूँ मुस्लिम वोटर्स का लगभग चौदह से चौदह से सोलह फ़ीसदी चौदह पंद्रह फ़ीसदी आबादी का हिस्सा था जिनको कि वोट वोटिंग अधिकार मिले थे।
हाँ हाँ। उस समय मुस्लिम वोटर, उस समय कितने परसेंट मुसलमानों में कितने परसेंट वोटर थे? हाँ। तो आम मुसलमान ने मुस्लिम लीग को नहीं वोट दिया था क्योंकि उनके उनका वोट था।
नहीं हाँ आम मुसलमान के पास वोट था नहीं वो तो हाँ उनसे पूछा भी नहीं गया।
जी।
अच्छा लेकिन फिर भी एक चुनाव तो एक बड़ी बात होती है तो चुनाव से ये तो था। दूसरा ये कि जब यहाँ कैबिनेट मिशन 1946 में आया विश्व युद्ध खत्म होने के बाद में जिसमें कि कोशिश की गई कि एक इंटरिम सरकार बने और देश को तीन ग्रुपिंग्स की जाएँ और एक इंटरिम सरकार कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों साथ साथ बनाए वो जब इंटरिम सरकार बनी है तो दोनों ही पार्टियों ने रियलाइज़ किया, कांग्रेस नेताओं को भी लगा कि इस तरह से साथ में काम कर पाना बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है।
हम्म हम्म।
तो मेरे हिसाब से चुनाव का नतीजा और इंटरिम गवर्नमेंट, अंतरिम सरकार के जो अनुभव थे, इन दोनों ने काफ़ी हद तक जो है लगा कि पाकिस्तान पार्टीशन की तरफ़ जा रहे हैं।
हम्म।
एक बात और मैं कहूँगा कि जब मार्च 1947 में, अच्छा 1946-47 के बीच में बहुत बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगे भी हुए थे, कलकत्ता, नोआखली, बिहार, बंबई, यूपी,
बिल्कुल। कलकत्ता अग, अगस्त में डायरेक्ट एक्शन का कॉल दिया था मुस्लिम लीग ने जो सबसे बड़ा नरसंहार था उस समय तक।
अगस्त जी। हमारे
उसके बाद नोआखाली में हुआ जब गांधी जी वहाँ चले गए।
जी जी, फिर बिहार, फिर बंबई,
उसके बारे में नोआखाली में गांधी जी के इंटरवेंशन के बारे में मुझे आपसे कुछ अलग स्पेसिफिकली बात पूछना है।
बाद में कर, ठीक। तो पहली बार हमारे समाज में ऐसा हुआ कि एक तो सांप्रदायिक हिंसा गाँव तक पहुँची और दूसरा एक वो सीरियल जो चेन होती है कि एक जगह हुई फिर दूसरी जगह हुई, उसकी प्रतिक्रिया में तीसरी जगह हुई, तो इसको लेके भी हमारे नेताओं को लगने लगा कि एक पूरा सिविल वॉर जैसी सिचुएशन ना तो उससे पहले कभी उतनी थी और उसके बाद में भी नहीं हुई है पूरे देश भर में।
जी।
तो ये तीन फैक्टर्स, चुनाव के रिजल्ट, हिंसा और अंतरिम सरकार में जो अनुभव था, ये ये तो इनसे लगभग हम पार्टीशन के थोड़ा सा नज़दीक आए।
में साथ काम ना कर पाने की स्थिति।
जब उन्नीस जब मार्च उन्नीस में माउंट बैटन आते हैं और उनको पहले आखिरी वाइसरॉय हैं और वो ये
हम्म। उसके पहले ब्रिटिश सरकार जो है एक तरह से टाइमलाइन सेट कर देती है, कुछ अनाउंसमेंट करते हैं।
उसी के बाद वो माउंट बैटन आके ही कहते हैं कि जून 1948 तक जो है हम आज़ादी दे देंगे।
हम हम जी जी।
लेकिन वो जो प्लान जो तैयार करते हैं माउंट बैटन, जिसको प्लान भी कहा जाता है, उसमें एक फीचर ये था कि जो पाँच सौ पैंसठ रजवाड़े हैं पैरामाउंट सी इनको वापस चली जाएगी।
जिसको माउंटबैटन प्लान बोला जाता है। हाँ। हम्म।
रीजन्स में, प्रिंसली स्टेट में जिसके पास जो सत्ता है वो उसके पास चली जाएगी, फिर जो सेंटर के लोग हैं वो डिसाइड करें।
जी।
तो ये जो था, इस पर नेहरू ने एकदम से बहुत ही बहुत ही सख्त रवैया अपनाया। उन्होंने कहा कि ये तो हो ही नहीं सकता, बिल्कुल ये तो बाल्कनाइजेशन हो जाएगा।
हम्म।
इसको प्लान बाल्कन भी कहा जाता है कि फिर तो बहुत सारे राज्य रजवाड़े जो है वो चले ही जाएँगे। तो इस पर जब नेहरू ने बहुत ही सख्त रवैया किया,
हम्म।
फिर माउंट बैट तो दो रहे, एक तो ये कि या तो आप
तो माउंटबैटन ने अपना जो प्लान था वो जून के पहले सप्ताह में अनाउंस किया तो उस पर नेहरू का ये रिएक्शन आया। उस समय और लोगों का क्या रिएक्शन था नेहरू के अलावा? मुस्लिम लीग का क्या रिएक्शन था? और क्या गांधी जी की कोई प्रतिक्रिया थी उस समय? उस समय तो शायद गांधी जी दिल्ली में भी नहीं थे, वो तो
माउंट बैटन जब आए थे तो तो तीन नेताओं से सबसे पहले मिले थे, गांधी, नेहरू और जिन्ना।
जी। जी।
तो नेहरू की प्रतिक्रिया तो ये थी कि नेहरू ने कहा कि प्लान बाल्कन को प्रिंसली स्टेट्स को ये ऑप्शन नहीं देना है, ऑप्शन नहीं देना है।
कि प्रिंस प्रिंस जो प्रिंस प्रिंसली स्टेट्स हैं, ये ऑप्शन नहीं देना है उनको
हाँ, तो फिर दूसरा फिर ऑप्शन, फिर अब मुस्लिम लीग की बात आई, जिन्ना को उन्होंने कहा कि दोनों को ये था कि आपके प्रायोरिटी वन नहीं चलेगी तो आप प्रायोरिटी टू पे आना पड़ेगा। जिन्ना के लिए प्रायोरिटी प्रायोरिटी वन तो यही थी कि भाई एक सेंटर हो, लेकिन जब उन्होंने ये कहा, जिन्ना को ये कहा कि अगर पार्टीशन होता है तो पंजाब और बंगाल पूरे के पूरे मुस्लिम लीग में नहीं जा सकते हैं, इसलिए कि यहाँ पर नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज बहुत ज़्यादा है, चवालीस फीसदी हैं, तब पंजाब और बंगाल को भी पार्टीशन करना होगा, आपका पाकिस्तान छोटा हो जाएगा।
विभाजन part
तो जिन्ना का बड़ा हिस्टोरिक स्टेटमेंट है that I do not mind how small a Pakistan you give me, so long as you give it to me fully, कोई शेयरिंग का चक्कर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल टोटल सॉवरेंटी के साथ में।
but but I still हाँ। जी।
तो फिर अंततः जो है कांग्रेस की, नेहरू की एक बात ये मानी गई कि स्टेट्स को नहीं करेगा, और पार्टीशन एक कंसेशन था ही मुस्लिम लीग को, लेकिन यह है कि पूरा पंजाब बंगाल आपके पास नहीं जाएगा, पंजाब बंगाल को अभी विभाजन होना पड़ेगा।
प्रिंसली स्टेट्स का।
तो एक इस तरह से ये कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला बना। गांधी जो हैं वो मानसिक रूप से, इमोशनल रूप से, साइकोलॉजिकल रूप से अपने आप को पार्टीशन के लिए तैयार नहीं कर पाते हैं।
जी।
कोई उसके पास, उनके पास उसका विकल्प नहीं है, इसलिए कि वो देखते हैं कि वो पार्टीशन के खिलाफ आंदोलन भी लॉन्च नहीं कर सकते हैं, बहुत बड़ा हिंदू मुस्लिम डिवाइड भी देश में आया हुआ है, लेकिन वो कहते हैं कि एक सिंगल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कर दीजिए, एक नेशनल गवर्नमेंट कीजिए जिसको कि जिन्ना हेड करें, वो जिन्ना उसको स्वीकार भी नहीं। तो गांधी तमाम तरह की बात करते हैं, लेकिन बहुत क्लियर है कि गांधी कोई ऑल्टरनेटिव नहीं दे पा रहे हैं।
गांधी को खुद अपने अपने जो ऑल्टरनेटिव्स पेश कर रहे थे, उनका खुद का कन्विक्शन नहीं था उसमें।
क्रेडिबल एक ऑल्टरनेटिव गांधी को भी नहीं दिख रहा था, लेकिन सिर्फ ये जरूर लग रहा था कि कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। तो एक अगर गांधी के उस समय का आप स्पीचेस और राइटिंग्स और स्टेटमेंट्स पढ़ेंगे तो उनको लग, अंदर से अजीब तो लग रहा है but there is no alternative.
उनका उनका दर्द समझ में आता है, लेकिन उनका कंफ्यूजन भी दिखता है।
दर्द तो है। हाँ हाँ, क्योंकि गांधी ये तो कहते हैं कि ये तो मैं मान ही नहीं सकता हूँ कि हिंदू और मुस्लिम्स दो अलग-अलग राष्ट्र हैं।
ये
1944 में गांधी और जिन्ना की बहुत लंबी बात हुई थी, कॉरेस्पॉन्डेंस चला, दो हफ्ते तक वो मिले भी बॉम्बे में, और लगातार इसी पे आके बात रुक जाती थी। गांधी कहते थे कि मैं पाकिस्तान तो मान सकता हूँ, कंसीड कर सकता हूँ कि पाकिस्तान हो जाएगा, लेकिन मैं ये नहीं मान सकता हूँ कि मुस्लिम्स और हिंदूज अलग-अलग राष्ट्र हैं या मुस्लिम्स अलग राष्ट्र हैं। तो और इसी पर उनकी फिर बात जो है वो टूट जाती थी। तो नेहरू की ये पोजीशन थी, जिन्ना की जो मैंने बताई, और गांधी के पास बहुत दुखी तो हैं पार्टीशन से, लेकिन कोई विकल्प नहीं है।
कोई विकल्प नहीं निकल के आता। हम आपने बात की थी अभी हम लोगों के बातचीत में जिक्र आया था 1909 में जो विभाजन किया गया था, एक सेपरेट इलेक्टोरेट दी गई थी मुसलमानों को मोर्ले मिंटो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के तहत। तो क्या आप मानते हैं वो पार्टीशन के प्रोसेस की शुरुआत थी, एक फॉर्मल पार्टीशन की?
अ, मुझे तो लगता है कि शुरुआत थी, लेकिन यही है कि हमारे नेता लोगों ने ये कितना घातक हो सकता है ये उस समय देखा नहीं, इसलिए कि वोटिंग राइट्स बहुत कम लोगों के पास थे। जब 1909 में इसकी शुरुआत हुई तो कुल मिला के पूरे देश में सिर्फ 4000 लोगों के पास वोटिंग राइट्स थे।
जी। जी।
तो लगा कि अगर ये सांप्रदायिकता का जो विभाजन है, डिवाइड है, ये 4000 लोगों मतलब टोटल इलीट लोगों तक ही सीमित है, लोगों की सामान्य जनों तक ये जहर जो है वो नहीं पहुंच पाएगा।
शायद लोग आम लोगों को पता भी नहीं होगा कि चुनाव होते हैं, किस चीज़ के चुनाव होते हैं।
कुछ नहीं था। लेकिन हुआ ये कि एक फ्रेमवर्क तो बनी गया था, उसी फ्रेमवर्क जब वो एनलार्ज हुआ, जब वो ज़्यादा बड़ा हुआ 1919 में
हम्म। मोंटेगू चेम्सफोर्ड हाँ।
वोटिंग के अधिकार जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड में लगभग 3-4 परसेंट लोगों के लिए हो गए, फिर 1935 में और ज़्यादा बढ़ गए।
जी, और बढ़ा दिए गए, और बढ़ा।
तो एक अजीब सी त्रासदी या अजीब सी आयरनी ये है कि हमारे समाज का धीरे जैसे जैसे डेमोक्रेटाइजेशन हो रहा था, उसी तरीके से कम्युनलाइजेशन की संभावनाएं भी बढ़ रही थी। तो डेमोक्रेटाइजेशन तो अच्छी चीज़ है, आप उसको क्यों विरोध करेंगे, आप कहेंगे कि होना चाहिए, लेकिन यह भी है कि डेमोक्रेटाइजेशन ऐसे टर्म्स में, ऐसी परिस्थितियों में हो रहा है कि उसके साथ कम्युनलिज्म भी जुड़ा हुआ है।
हम्म। जी।
तो ये एक बहुत बड़ी समस्या थी।
मेरे को एक काफ़ी आयरनिकल लगा है कि बंगाल में दो चीज़ें लगभग उसी समय होती हैं। 1905 में बंगाल का विभाजन होता है, जिसको लेके बहुत विरोध होता है। ठीक उसके चार साल के बाद सेपरेट इलेक्टोरेट बनाती बनाई जाती है, जिसको लेके कोई विरोध नहीं होता है, ना पॉलिटिकल क्लास की तरफ से कोई उसको लेके प्रोटेस्ट होते हैं और ना ही आम जनता में। आम जनता में तो तब जाती है अगर पॉलिटिकल क्लास उसको लेके विरोध करती है। तो सेपरेट इलेक्टोरेट को लेके हिंदुस्तान में ब्रिटिश ने जो इंट्रोड्यूस किया, उसको लेके कभी कोई प्रोटेस्ट क्यों नहीं हुआ?
लेजिस्लेटिव काउंसिल में जिन्ना ने विरोध किया था इसका और इसी ग्राउंड पे किया था कि इससे हिंदू मुस्लिम डिवीज़न बढ़ जाएगा।
हाँ वो तो यस
लेकिन वही था मतलब ये उस समय
कुछ कहा जाता है ना कि history is full of ironies करके इस तरह से।
ये एक ये एक history की भी आयरनी है कि जिसे एक सिंगल मेजर पर जिन्ना की पूरी पॉलिटिक्स बनी हुई थी, वो उन्होंने उसको शुरू में उन्होंने खुद उसका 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 विरोध किया था।
हाँ हाँ। हाँ उसको उन्होंने पहली मर्तबा जब आया था तब उसको विरोध किया था।
फॉर्मल स्टेटमेंट है जिन्ना का उस पर विरोध करने नहीं, ये मैं नहीं कह ये हाँ ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बस आयरनी एक है और पॉलिटिक्स एक किसी समय पे फिक्स्ड नहीं होती है, वो ग्रो करती है, लोग बदलते हैं, लोगों की प्राथमिकताएँ बदलती हैं।
लेकिन उससे वो सेकुलर नहीं बन जाते हैं, जैसे बाद में बहुत लोगों ने, हिंदुस्तान के भी बहुत नेताओं को लगा। जी।
तो ये बात बिल्कुल सही है कि इसका बहुत ज़्यादा विरोध नहीं हुआ। विरोध हुआ गांधी ने किया था राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद में। हम्म। उन्होंने कहा था राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में वो कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में गए थे। उन्होंने कहा कि 1932 में हुआ था लेकिन 1919 में कोई इसका बहुत ज़्यादा विरोध नहीं हुआ था, इसलिए कि वो एक तरह से गिवन था, एक हो गया था, समझ रहे हैं ना।
तो ये तो बहुत काफ़ी बाद में होगा। हाँ। जी।
और 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का जो पैक्ट हुआ था लखनऊ में, उसमें भी उन्होंने मान लिया था, सहमति हो गई थी सेपरेट इलेक्टोरेट्स पे। तो दो संगठन, जो बड़े संगठन में सहमति हो जाए तो फिर उसके बाद उसको बदलना या उसके खिलाफ जा पाना थोड़ा मुश्किल होता है।
जी। टू नेशन थियरी की बात आती रहती है। मुस्लिम लीग का रेजोल्यूशन था, लाहौर रेजोल्यूशन 1940 में। मैंने ये भी पढ़ा है, लाला लाजपत राय ने कहा था कहीं कि पावर शेयरिंग मुसलमानों के साथ इम्पॉसिबल सी सिचुएशन है। तो हिंदू और मुसलमान अलग हैं, ये काफ़ी पहले से अलग अलग हिंदुओं में भी और मुसलमानों में भी काफ़ी पहले से अलग अलग लोगों में ये शायद धारणा थी। तो बहुत बाद में जाके सावरकर अपनी थ्योरीज को डेवलप करते हैं, किताब लिखते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन होता है 1925 में। तो जो हमारी जो टू नेशन थियरी की जो प्री history है, उसको हम लोग कैसे ड्रॉ आउट करेंगे?
उसको मैं ऐसे समझता हूँ कि एक आधुनिकता के दौर में एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है, जबकि भारतीय लोगों का एक नेशन बन रहा है। कोई नेशन अतीत में तो था नहीं उस तरीके से।
जी।
19वीं सदी में टेक्नोलॉजी की वजह से और बहुत सारे और फैक्टर्स की वजह से एक नेशन ऑफ इंडियन पीपल बन रहा है। उस प्रक्रिया में एक तरफ तो नेशन ऑफ इंडियन पीपल बन रहा है, इंडियन नेशन बन रहा है, दूसरी तरफ एक कम्युनिटी ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहा है। हमारी जो धार्मिक समुदाय हैं, हिंदूज, मुस्लिम्स ख़ास तौर पे, जो कि एक स्थानीय स्तर पे ज़्यादा थे, उनकी चेतना, उनकी कॉन्शियसनेस एक स्थानीय स्तर पे थी, साथ ही साथ एक पैन इंडियन रिलीजियस कम्युनिटीज, अखिल भारतीय स्तर पर ये धार्मिक समुदाय भी बनते हैं।
जी।
तो कहीं ना कहीं पे एक अखिल भारतीय मुस्लिम संप्रदाय और अखिल भारतीय हिंदू संप्रदाय भी एक प्रक्रिया में धीरे धीरे बनना शुरू हो रहा है। तो एक तो नेशन मेकिंग की प्रक्रिया चल रही है, साथ ही साथ ये ऑल इंडिया रिलीजियस कम्युनिटीज की भी प्रक्रिया चल रही है। तो उसमें दोनों के बीच में धार्मिक के अलावा सामाजिक और भी तरह के फ़र्क जो हैं वो भी थोड़े से ज़्यादा हाईलाइट होने लगते हैं। जब बीसवीं सदी में एक नई तरह की राजनीति आ जाती है, सांप्रदायिक राजनीति या कम्युनलिज्म हम जिसको कहते हैं, जो कि इन सब डिफरेंसेस का फ़ायदा उठा के एक पूरा का पूरा आइडियोलॉजी और एक बिलीफ सिस्टम बना देती है, कॉन्शियसनेस में लोगों की घुसने लगता है, तब फिर मुझे लगता है कि हम सांप्रदायिकता की तरफ हमारी राजनीति जो है या विभाजन की तरफ भी चलने लगती है।
हम लोग एक चीज़ देखते हैं, जब हम इतिहास में बीसवीं शताब्दी के जो पहले तीन चार दशकों के बाद के इतिहास को हम लोग अगर रिविजिट करते हैं तो हम देखते हैं कि कांग्रेस के अंदर से बहुत बहुत अलग अलग किस्म के आवाज़ें थी, थिंकिंग थी अलग अलग किस्म से। उसी तरह से मुस्लिम लीग में भी अलग किस्म की थिंकिंग थी। जिन्ना के बारे में आपने बताया कि उन्होंने उन्होंने एक्चुअली सेपरेट इलेक्टोरेट को अपोज किया था शुरू में। आ, कुछ दिल्ली प्रपोजल्स की भी रेफरेंसेस आते हैं 1927 में।
सत्ताईस में।
आ, एक मीटिंग होती है ऐसा तमाम मुसलमान आउटफिट्स की, तब भी शायद मेरे ख्याल से जिन्ना बोलते हैं कि separate electorate best possible solution ही है।
जी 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 कोशिश
कुछ सीट्स की रिजर्वेशंस की मांग करते हैं, उसको लेके कांग्रेस इनिशियली शायद कुछ एग्रीएबल है, बाद में अंदर से जो महासभा के जो एलिमेंट्स थे अंदर, मदन मोहन मालवीय उस समय काफ़ी सक्रिय हो गए थे, तो शायद कई सारी चीज़ों के बारे में जिक्र आता है, ज़रा बताएंगे इसके बारे में?
1920 के दशक में और 35-36 तक भी मुस्लिम लीग के बीच में तीन अलग अलग तरह की आवाज़ें हैं या स्ट्रैंड्स हैं। एक तो जिन्ना के नेतृत्व में वो थोड़ा ब्रिटिश सरकार के खिलाफ, एंटी इंपीरियलिस्ट साम्राज्यवाद के खिलाफ और जो भी साम्राज्यवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं उनके साथ एक अलायंस करने के लिए तैयार, मतलब कांग्रेस के साथ में। एक तो वो है।
जी।
एक बहुत बड़ा लॉयलिस्ट, ब्रिटिश की तरफ लॉयलिस्ट स्ट्रैंड है, वो पंजाब में बहुत ज़्यादा है लेकिन और भी जगहों पर है।
हम्म। बहुत स्ट्रांग है, मजबूत है, हाँ
तो एक तो एंटी इंपीरियलिस्ट धड़ा है या आवाज़ है, एक लॉयलिस्ट आवाज़ है जो कि नहीं चाहती कि मुस्लिम लीग के नेता कांग्रेस की तरफ जाएं, वो थोड़ा प्रो ब्रिटिश है। फजली हुसैन हुए, मोहम्मद शफ़ी हुए, बहुत सारे लोग हैं, वो बहुत प्रो ब्रिटिश है। और तीसरा एक स्ट्रैंड है जो कि तीस के दशक में ज़्यादा मजबूत होता है, वो ये है कि वो चाहता है कि मुस्लिम लीग एक एक्सक्लूसिव ऑर्गेनाइजेशन की तरह डेवलप करे, वो कांग्रेस की सैटेलाइट भी ना बने और ब्रिटिश की सैटेलाइट भी ना बने, Independent autonomous exclusive communal organisation बने।
जी। representative Muslim Muslims के रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनाइजेशन बने।
हाँ हाँ तो ये तीन तो एक काफ़ी डाइवर्स और काफ़ी जटिल ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम लीग 20 में और 30 में भी। जिन्ना की कोशिश जो है वो 20 में यही है कि किसी ना किसी तरीके से जो हमारी मांगे हैं, मांगे सबकी एक सी हैं, डिमांड्स, लेकिन वो किससे मंगवाई जाए। जिन्ना फैक्शन का मानना है कि हम मांगे उनकी एक तो ये हैं कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में रिजर्वेशन एक तिहाई होना चाहिए मुस्लिम्स के लिए, इसलिए पच्चीस फीसदी हैं तो वेटेज है तो एक तिहाई होना चाहिए।
क्या है मांगे? ठीक है,
दूसरी मांग ये है कि मुसलमानों के सिर्फ़ दो प्रोविंसेस हैं, पंजाब और बंगाल। एक सिंध भी बनना चाहिए बॉम्बे से हटके, और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस जो है वो बनना चाहिए।
वो भी बनना चाहिए।
तो चार प्रोविंसेस या पाँच, बलूचिस्तान को हाँ तो वो बनना चाहिए।
बलूचिस्तान भी है हाँ।
तीसरा ये है कि जो माइनॉरिटी प्रोविंसेस हैं, जहाँ मुस्लिम्स माइनॉरिटी में हैं, कहीं दस परसेंट, कहीं पाँच परसेंट, कहीं चौदह परसेंट यूपी, वहाँ पर उनके हाँ चौदह परसेंट है तो वहाँ पर उनके साथ वेटेज उनको मिलना चाहिए, मतलब जो उनका प्रोपोर्शन है उससे ज़्यादा उनको मिलना चाहिए माइनॉरिटी होने की वजह से।
जी। यूपी में जैसे।
और चौथी डिमांड मुख्य ये थी कि पंजाब और बंगाल में चूँकि बहुत ही प्रिकेरियस मेजॉरिटी है, तो जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्टोरल अरेंजमेंट हो असेंबली का, उनकी मेजॉरिटी प्रोटेक्ट होनी चाहिए, मेजॉरिटी स्टेटस उनका बना रहना चाहिए।
जी।
तो ये मांग तो काफी क्लियर है, लेकिन जिन्ना का कहना यह है कि इन मांगों को लेकर हम कांग्रेस के पास जाते हैं, कांग्रेस के साथ मिलकर एक संयुक्त, एक कॉमन फ्रंट बनाते हैं और ब्रिटिश के खिलाफ लड़ते हैं। तो जिन्ना साइमन बायकॉट में हिस्सा लेते हैं, वो कहते हैं कि साइमन कमीशन को बायकॉट करना चाहिए। जो प्रो ब्रिटिश स्ट्रैंड है मुस्लिम लीग में, फजली हुसैन, मोहम्मद शफी, वो कहते हैं कि हमें इनके साथ नहीं जाना चाहिए, हमें साइमन कमीशन की मदद करना चाहिए, उनको वेलकम करना चाहिए, उन पर दबाव डालना चाहिए कि वो हमारी सारी मांगे मान लें, इसलिए कि जो हमारी मांगे हैं वो अंग्रेज ज़्यादा बेहतर तरीके से दे सकते हैं, कांग्रेस तो संघर्ष करेगी।
तो लेट 1920s और अर्ली 1930s में क्या हम कह सकते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीशन इवेंचुअली होता है वो तब तक आ, होता हुआ नहीं दिख रहा था।
फ्लक्स है, एक फ्लक्स के लिए जो भी शब्द हिंदी में बेहतर होगा, एक इधर भी परिस्थिति ऐसी है कि इधर भी जा सकती है, उधर भी जा सकती है, कई दिशाएँ हैं।
एक हाँ। लेकिन कोई कोई पार्टीशन करके बात नहीं कर रहा है, डिमांड नहीं उठा रहा है।
पूर्व निश्चित नहीं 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 नहीं।
तो क्या आपको लगता है कि आपने 1935 की जिक्र किया था, जो चुनाव हुआ था, जो फाइनल जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का पास हुआ था आज़ादी के पहले, मतलब आज का जो संविधान है हमारा इनफैक्ट ना 1935 के संविधान पे बहुत हद तक उसी से इवॉल्व होके आया है।
चुनाव की बात
खैर वो एक विडंबना है, अलग बात है। तो आपको क्या लगता है कि 35 के चुनाव के बाद अगर कांग्रेस और मुस्लिम लीग पॉलिटिकली सरकारों में साथ काम कर पाती अच्छी तरह से, तो क्या विभाजन रोका जा सकता था?
बहुत मुश्किल है बता पाना। मेरी अपनी जो रिसर्च है वो यही कहती है कि इस तरह का एक बहुत ही आइडियल स्टेटमेंट के रूप में तो ज़रूर जाहिर सी बात है कि, कि दो पार्टी जो एक दूसरे को अपोज कर रही है, अगर वो साथ साथ काम करेंगी तो तो फिर पर, परेशानी होगी नहीं।
जी। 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 जी।
ये बात आज भी उतनी सही है जितनी कि सत्तर अस्सी साल पहले।
जी।
जो विरोधी लोग अगर साथ साथ काम कर लेंगे तो फिर समस्या ही क्या रहेगी। लेकिन वो परिस्थितियां उस तरह की थी नहीं, इसलिए कि उस समय तक मुस्लिम लीग के बीच में ये खास राजनीति आ रही थी कि हमारा भविष्य बेहतर ये है कि हमको मुस्लिम लीग की जो राजनीति करनी है वो मुस्लिम्स की एक एक्सक्लूसिव सेपरेट पहचान और आइडेंटिटी पर आधारित होगी। ये बात कमज़ोर पड़ जाती है अगर कांग्रेस और मुस्लिम लीग साथ साथ ज़्यादा समय तक काम कर पाते। मुझे थोड़ा मुश्किल लग रहा है। कांग्रेस के अंदर में एंटी लैंडलॉर्ड प्रवृत्तियाँ बहुत ज़्यादा थी, मुस्लिम लीग एंटी लैंडलॉर्ड उस समय थी नहीं। पंजाब में तो सारे के सारे बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स, यूपी में भी वो बाद में मुस्लिम लीग के साथ में आ गए थे। कांग्रेस का इकोनॉमिक प्रोग्राम भी रेडिकल था। तो बहुत सारे वो बहुत बहुत फ़र्क था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। मेरी समझ यह है कि दोनों आ भी जाते तो उनके लिए बहुत मुश्किल होता साथ साथ काम कर पाना। और मुस्लिम लीग में एंटी इंपीरियलिज्म वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं था। मुस्लिम लीग में सैंतीस तक आते आते भाई कांग्रेस क्यों किसी के साथ काम करेगी?
काफ़ी।
कांग्रेस के लिए बहुत सेंट्रल है अंग्रेजों से, ब्रिटिश साम्राज्यवाद से लड़ना।
जी।
वो वो प्रवृत्तियाँ मुस्लिम लीग में काफी कमजोर हो चुकी थी उन्नीस सौ सैंतीस तक। तो मुस्लिम लीग के नेता भी जिन्ना को छोड़ के बहुत इस बात में उनकी बहुत दिलचस्पी नहीं थी कि संघर्ष
तो 1937 के बाद से हम लोग ये यूँ कह सकते हैं कि जो एंटी इंपीरियलिस्ट मूवमेंट था वो सिर्फ कांग्रेस चला रही थी, इधर बाकी मतलब मुस्लिम लीग नहीं चला रही थी, हिंदू महासभा भी बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं थी।
और हिंदू महासभा भी बिल्कुल बिल्कुल नहीं, बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
सावरकर उस समय तक पूरी तरह से पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के लिए अलाउ हो चुके थे, महासभा के प्रेसिडेंट बन चुके थे। फोर्टी टू के बाद वो उनके जो मंत्री थे वो कंटिन्यू करते हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी कंटिन्यू करते हैं बंगाल के सरकार में।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो आ, हम ये कह सकते हैं कि सैंतीस के बाद से लाहौर रेजोल्यूशन बस आने की बात थी कि फॉर्मलाइज होने की ज़रूरत थी।
मैं
सवाल ये सिर्फ यही था कि कब और कैसे और किन परिस्थितियों में होगा।
सैंतीस के बाद में जो मुस्लिम लीग की राजनीति है उसमें एक बहुत बड़ा डिलेमा या बहुत बड़ी विडंबना नहीं, बहुत बड़ा डिलेमा या दुविधा ये है कि जो मेजॉरिटी प्रोविंसेस हैं, मतलब पंजाब, बंगाल, इनकी राजनीति एक अलग दिशा में जा रही है, उनके कोई ऑल इंडिया प्लेटफॉर्म में इतनी दिलचस्पी नहीं है। पंजाब में सिकंदर हयात खान है, बंगाल में फजलुल हक हैं, मुस्लिम लीग के लीडर्स नहीं हैं।
जी।
और जो माइनॉरिटी प्रोविंसेस हैं जहां पर मुस्लिम लीग का ज़्यादा कंट्रोल है, बॉम्बे, यूपी, इन सब में इनकी राजनीति अलग उसमें जा रही है। और जिन्ना के सामने सबसे बड़ा सबसे बड़ा सवाल यह है कि कौन सी ऐसा कौन सी ऐसी मांग बानी जाए, कौन सा ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार किया जाए, कौन सा ऐसा मंच बनाया जाए जिस पर यह डिस्पैरिट अलग अलग मेजॉरिटी और माइनॉरिटी के जो स्ट्रैंड्स हैं ये इनको साथ साथ लाया जाए। और वो फिर पाकिस्तान की जो डिमांड आती है एक कि एक पूरा मुस्लिम्स एक नेशन है और उनकी अपनी नेशन स्टेट होनी चाहिए, वो लगता है कि वो एक ऐसी चीज़ है जिस पर कि मेजॉरिटी प्रोविंसेस और माइनॉरिटी प्रोविंसेस दोनों साथ साथ आ सकते हैं। तो सैंतीस और चालीस के बीच में इस तरह के सवाल मुस्लिम लीग की राजनीति में ज़्यादा आ रहे हैं और जिनको जिनका कि निपटारा, जिनका कि रेजोल्यूशन एक तरह से वो पाकिस्तान डिमांड में होता है। लेकिन सेपरेटिज्म काफ़ी हद तक उन्नीस सौ सैंतीस तक मुझे लगता है कि उसके एक कॉन्टूर्स, आउटलाइन उसकी और सांप्रदायिकता भी बढ़ती है, उसकी आउटलाइन लगभग तय हो गई थी।
सांप्रदायिक सांप्रदायिकता भी बढ़ती है।
और
तो आखिर में अगर हम लोग इस डिस्कशन को वाइंड अप करने की तरफ़ जाएँ तो 1940 के शुरू के वर्षों में कांग्रेस के नेताओं में ये रियलाइजेशन हो गया था, कहीं ना कहीं हर एक के दिल में बैठ गई थी कि विभाजन को अब प्रिवेंट कर पाना शायद नामुमकिन हो चुका है। तो उन परिस्थिति में हिंदुस्तान की आज़ादी को कितनी जल्दी और कितने स्मूथली किया जा सके और कितना कम कंसीड किया जाए, ये ये सोच बन गई थी आप यूँ इस तरह से कहेंगे?
नहीं, वो पाकिस्तान को विरोध तो कर रहे थे और ये भी उनको उम्मीद थी कि मुस्लिम लीग को इतना लोकप्रिय समर्थन, इतना पॉपुलर मैंडेट उनको नहीं भी मिलेगा।
हाँ। वो अल्टीमेटली छियालीस के चुनाव में, छियालीस में जाके ओवरवेलमिंग
वो अल्टीमेटली 46 में ही मिला। बयालीस और 45 के बीच में कांग्रेस पूरी तरीके से बैन थी, कांग्रेस के नेता जेल में थे और इसी दौरान में वो सारे प्रोविंस जो अंततः पाकिस्तान बनते हैं वहां पर मुस्लिम लीग की सरकारें बन जाती है ब्रिटिश सपोर्ट से।
जी जी बिल्कुल। जी।
बंगाल में बन जाती है, पंजाब में बन जाती है, सिंध में बन जाती है।
बंगाल में बन जाती है।
तो उसके बाद से काफी हद तक वो था। लेकिन 40 में मुझे, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि कांग्रेस नेता हार बैठे थे, वो उनका विरोध पूरा बना हुआ था, लेकिन एक डिमांड तो आई गई थी 1940 में। तो नेहरू ने कहा कि ये मैड स्कीम है, गांधी ने कहा कि सब लोगों ने अपनी अपनी तरीके से उसका विरोध किया, लेकिन उस समय तक कंसीड करने की बात तो नहीं थी।
इनफैक्ट कैब कैबिनेट मिशन आने के बाद मार्च 1946 में आने के बाद से तब जिस तरह से मुस्लिम लीग के नेताओं ने वहाँ पे जाके जो अपना एटीट्यूड दिखाया, उसके बाद मेरे ख्याल से बहुत कांग्रेस के नेताओं को लगने लगा था।
मैं मैं वही कहूंगा जो शुरू में मैंने कहा था कि 1946 के चुनाव, सांप्रदायिक हिंसा 1946 अगस्त से लेके मार्च सैंतालीस तक और अंतरिम सरकार में अनुभव कांग्रेस के नेताओं, ये तीन फैक्टर्स ऐसे थे जिन्होंने जिस जिन्होंने लगभग ये सुनिश्चित कर दिया कि अब विभाजन का कोई विकल्प हमारे पास नहीं है।
हाँ। जी। ये तीन चीजें, 46 में कैबिनेट मिशन, डायरेक्ट एक्शन और नोआखाली, और उसके बाद बिहार में दंगे हुए, यहाँ दिल्ली के पास भी गढ़ मुक्तेश्वर में भी दंगे हुए थे, बहुत मतलब बिल्कुल रूरल एरिया था।
चुनाव, जी वही पूरा सीरियल जी गढ़मुक्त जी जी। अगस्त में कलकत्ता से शुरू होके अगस्त 46 में और मार्च 1947 में पंजाब तक पहुंच जाते हैं।
जी। आखिरी सवाल, अक्सर ये कहा जाता है कि कांग्रेस के नेता सांप्रदायिकता के खिलाफ तब आवाज़ उठाते थे जब मुसलमानों पे हमले होते थे। गांधी ने क्या नोआखाली में जाके अपने इंटरवेंशन से इस बात को बिल्कुल गलत साबित कर दिया था?
नहीं, ये बात सही है नहीं। 1937 में जब कांग्रेस की सरकारें बन जाती हैं तब तो ब्रिटिश रिकॉर्ड्स हैं, ब्रिटिश गवर्नर्स के स्टेटमेंट्स हैं जो कि बताते हैं कि कांग्रेस ने पूरी तरीके से एक फेयर रवैया लिया है, जहां पर चाहे ये हो चाहे मुस्लिम्स ज़्यादा हिंसा मुसलमानों पे हो रही है या हिंदुओं पे हो रही है, ऐसा तो कोई भी नहीं लगता है।
जी। जी।
उन्नीस सौ सैंतीस उनतालीस के दौरान में तो नहीं लगता है और 46 के दौरान उस समय तो कांग्रेस की सरकार थी और 46 में भी नहीं लगता है।
जी।
तो ऐसा तो बिल्कुल ही बिल्कुल सही नहीं है, तथ्यों के आधार पर सही नहीं है। जो ब्रिटिश सरकार के रिकॉर्ड्स हमको बता देंगे कि ये सही नहीं है।
रिकॉर्ड। तो बहुत सारे आपकी बातों से ये चीज़ समझ में आता है कि पार्टीशन के बारे में बहुत सारे फॉल्स कंसेप्शंस फैलाई गई हैं जो कि गलत है और पार्टीशन को कोई नहीं चाहता था। मतलब ये कहना सही है कि कांग्रेस के भी नेता कोई चाहते नहीं थे नहीं थे, लेकिन शायद बच पाना भी मुश्किल हो गया था।
नहीं चाहते थे, नहीं चाहते थे।
परिस्थितियों के बारे में सलिल मिश्रा ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम सबको समझाया। तो आज का कार्यक्रम देखने के लिए बहुत धन्यवाद।